हेलो नमस्कार मैंने नाम है अब नाश और आप सभी का हमारे चैनल के दोस्तों स्वागत है इमाद वसीम जब तक इनको टीम में रखो ये बाबर आजम की इतना ज़्यादा चाटेगा अरे बाबर आजम तो ये है एरो प्लेन में भी बाबर आजम के बंगल में बैठेगा शादाब और इमाम को हटा के बाबर के साथ इतनी नजदिकियां ये करेगा लेकि जैसे ये टीवी चैनलों पे जाता है वहाँ पे मुहम्मद आमीर के साथ गैंग बना के इतनी जहर उगले लगता है ये बाबर आजम के खिलाप की पता ही नहीं चलता है कि ये बंदा अभी भी इनका करियर अगर बचा हुआ है तो इनको बाबर आजम की खपतानी में ही किलना पड़ेगा ऐसी ऐसी बात है करना लगता है निए कि आफका दोस्त जैसा हो गा ना आप भी बिलकुल वैसा ही हो जाते है मुहम्मद आमीर के साथ जो संगती करके काफी ज़्यादा इमादवसीं बिगड़ गये अभी नोंने क्या कहा अभी आपको बताता हूँ अब भी मैं आपको बताता हूँ, धोती कैसे खोला जाता है, मैं आपको बताता हूँ, इमादवसीम ने क्या कहा, कि चन्नही में जो par score है, जो average score है, वो है 310, 320, भाई साथ 20 साल से cricket देख रहा हूँ, भारति है हूँ, चन्नही में कभी भी, कभी भी, average inning score जो है न, 300 प्लस रहा हो जाता है कि औस तन लगबग में हर एक मैच में कम से कम फर्स्ट इनिंग में 310 रन बनते हैं अजी घंटा कहां देखे हो भाई मादवसी मुझे आप जड़ा बता दो आपको बड़ी बड़ी बाते कर रहे होते कि मैं तो जो भी बोलता हूं मैं तो फैक्ट पे बोलता हूं मैं मेरी कोई दुश्मन ही नहीं है किसी से मैं तो पाकिस्तान टीम की बहतरी के लिए बोलता हूं आप जड़ा मुझे बता दे कि चन्ने की पिछ पे कब से 310-320 रन एवरेज स्कोर होने लेगा भाई एवरेज स्कोर का मतलब हर मैच मेरेज का बनते है 234 वहाँ पे हाइस्ट सॉरी एवरेज स्कोर है वहाँ का फर्स निंका 234 थाइसो के बीतर में रहता है 253-258 बहुत जादा हो गिया और पाकिस्तान की टीम ने यही सोचा था कि 280 प्लस अगर हम जाते हैं तो मुकाबला जीत जाएंगे आप ये बोल रहे हो कि बाबराजन को तेज खेलना चाहिए था उस चार स्पीनर्स के सामने आपको लगवा देते हैं नहीं मादवसीम आप अहग देते 24 रन छोड़ो 4 रन ना बना पाते हैं आप राशित खान नूर एहमत के खलाप क्या बात कर रहे हो यार और आप बोल रहे हो कि अजंडा नहीं चला रहे है आप बोल रहे हो अजंडा नहीं चला रहे है आपकी बल्लेबाजी भी हमने देखी हुई है मतलब कराची किंग्स के लिए जब से आप कफ्तान बने हो तब से तो आपने बाबर के खलाप एक्दम मैं समझ सकता हो कि कराची किंग्स अपना अजन्टा बाबर रहाजन के अगेज़ चलाता है लेकिन PSL में चला हो तो अच्छी बात लगती है दोस्त PSL में चला हो अच्छी ठीक है आपका आपकी मजबूरी है आपको पैसे मिल रहे हैं आप कर रहे हो लेकिन यार आप चैनल पे आके ये बोल रहे हो कि मैं पाकिस्तान टीम की भलाई की बात कर रहा हूँ वह स्कोर 310 वाला था फर्स्ट इनिंग, सकेंड इनिंग, अंडर लाइक, चेज करना असान हो जाता जब डिव फैक्टर आता है और उस दिन आपके गेंदबाजों ने अच्छी गेंदबाज, स्वरी, बहुत खराब गेंदबाजी किया अफगानिस्तान के बल्लेबाजों ने आपको पूरी तरस से धजियां उड़ा दी आपकी बॉलिंग एटक को यही अगर आपने दो विकेट पहले आपके गेंदबाजों ने ले लिया होता ना दो सो रन भी बनाना बड़ा मुश्किल हो जाता आफगानिस्तान के बल्लेबाजों को क्या बात कर रहे हो सर काहे का एक्सपर्ड बन मैठे हो आप आप से ज्यादा तो मैं जान रहा हूँ जितना आपका आजंडा चल रहा है और हर आजंडे पे मैं दोती खोल रहा हूँ आप सभी का आप भी टीम में थे मैं आपकी भी बल्लेबाजी देखी हुई आपकी भी गेंदबाजी देखी हुई है जो लोग बोल रहे है कि मादव पसीम को टीम में होना चाहिए 2019 में दो विकेटर ले पाया था पूरे टोर्डामेट में यह बंदा दो विकेटर और बात करने लगता हूं कि मैं पाकिस्तान टीम के बहतरी क्लिए बोल रहा हूं साथ तौर पे अजेंडा तुम्हारा चलता है सिर्फ बाबर आजम को रेल तेर कभी ख्वाइश पूरी नहीं होने वाली है कभी ख्वाइश यह पूरी नहीं होगी अब बाबर आजम को तो छोड़ो यार कफटान बना और ना बना वो जहां भी रहेगा नंबर वन बनके रहेगा तुम्हाई टीम उसी पे बनी रहेगी वो रन बनाएगा तो टीम कि रहेगी चाहिए वो कप्तान रहे या ना रहे स्टाइट्स पहले देख लिया करो कि 310 या 320 बनने वाला स्कोर था या आपके गेंद बाजो ने खराप रदेशन किया उस पे तो एक मूना निकाल रहे हो आप उल्टा बल्ले बाजो पेटिगरा फोड रहे हो कैसे